Hey guys welcome back. तो आज के वीडियो के अंदर क्विक update जो है मार्केट का देखेंगे कि करंटली bitcoin की price जो वैसे कुछ पिछले दिनों से तो डंप ही कर रही है, तो अभी नेक्स्ट मूवमेंट जो है हम किस तरह का। हे गाइस welcome back. तो क्विक update जो है मार्केट का देख लेते हैं और यहाँ पर हम फॉलो अप करेंगे कल के वीडियो के साथ ही कि वहाँ पर हमने क्या बात करी थी, क्योंकि अभी जो मूवमेंट हो रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंटरलिंक्ड यहाँ पर बन जाते हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम हमारे कल के वीडियो के साथ, जहां पर हमने बात करी थी अभी अगर हम देखते हैं तो bitcoin की price अभी जो ये रिसेंटली नीचे फॉल करी है तो एक हमको बेयरिश पेनेंट या एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल बनता हुआ देखने को मिल रहा है। दो लाइन्स है उसके बीच में price मूव करी है, ऊपर जाती है तो रिजेक्ट, नीचे आ जाती है तो वहां पर सपोर्ट बनता है। एंड कल थोड़ा सा वो price जो है नीचे भी आई थी। अब इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर ये थी कि देखना यहाँ पर ये कि ऑल दो price आ गई है इस एरिया में मूव कर रही है, लेकिन क्या price फिर से यहाँ पर ऊपर के जोन पे ब्रेकआउट करके आती है या फिर इस बार जो ऊपर टेस्ट करने आती है तो लोअर ये जो हमारी ट्रेंड लाइन है उस पर रिजेक्ट हो जाती है, जैसा हमने कल यहाँ पर बात करी थी। अब उस अकॉर्डिंग अगर हम चार्ट्स पे देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या, तो अगर आप देखोगे यहाँ पर कुछ घंटों तक हमको price के अंदर काफ़ी बार रिजेक्शन देखने को भी मिला इसी ट्रेंड लाइन पे, लेकिन कोई इतना स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन नहीं आया कि price एकदम से नीचे यहाँ पर फॉल करे। एंड आज अगर आप देखोगे price फिर से ऊपर की तरफ यहाँ पर जाने की कोशिश कर रही है। एंड ऐसी चीज़ें हमको काफ़ी बार यूजुअली देखने को मिलती है, स्पेशली जब मार्केट स्लो होता है तो ये कंसोलिडेशन फेज होता है जहाँ पर price जो होती है काफ़ी ट्रेडर्स को कंफ्यूज करने के लिए एक ही जोन में बहुत लंबे टाइम तक ट्रेड करती है कि ये ऊपर जाएगी नीचे जाएगी ऊपर जाएगी नीचे जाएगी, ताकि लोग यही कंसिडर करते जाएं, सोचते रह जाएं कि नेक्स्ट मूव कब आएगा, नेक्स्ट मूव कब आएगा, ऊपर आएगा नीचे आएगा। तो उसी अकॉर्डिंग मार्केट कई बार काफ़ी लंबे टाइम तक वेट कराता है और फिर फाइनल जो मूवमेंट है वो हमको देखने को मिलता है। और ये चीज़ हमको कैसे पता है, अगर हम मैच करेंगे तो यहाँ पर आप देखो कैंडल्स तो मूव कर रही हैं, वॉल्यूम को नोटिस करो, वॉल्यूम ओवरऑल एकदम कम हो गया है, कोई वॉल्यूम ट्रेडिंग वॉल्यूम आ ही नहीं रहा है यहाँ पर। तो जब ऐसा डिक्लाइनिंग मूवमेंट होता है वॉल्यूम के अंदर तो उसमें आगे जाके कहीं ना कहीं हमको ब्रेकआउट देखने को मिलता है, जैसे काफ़ी बार पास में भी हमने कवर किया है, तो अगर आप फॉलो कर रहे हो तो आप समझ रहे होगे इस चीज़ को। तो उस अकॉर्डिंग यहाँ पर वॉल्यूम भी ये चीज़ सिग्निफाई कर रहा है कि मूवमेंट ड्यू है यहाँ पर और उससे पहले ये कंसोलिडेशन फेज जो है यहाँ पर चल रहा है। अब एक प्रॉब्लम की बात यहाँ पर यह है कि price ऊपर आ तो रही है एंड अगर आने में हम मान भी लेते हैं कि थोड़ा सा ऊपर जाएगी तो लिमिटेशन वाली जोन कौन सी बन जाती है, तो वो यहाँ पर बन जाती है थर्टी टू थाउजेंड डॉलर्स। अगर price ऐसी कंटिन्यू करती है, थोड़ा सा अगर वॉल्यूम भी आता है तो थर्टी टू का एक जोन है जहां पर जाके रिजेक्शन की पॉसिबिलिटी और बन जाती है। मतलब ये एक रेजिस्टेंस वाइज ये एक जोन है जो अभी थोड़ा स्ट्रांग बन जाता है, अगर वो ब्रेक होकर उसके ऊपर चली जाए तो थोड़ी सी बात अलग यहाँ पर हो जाएगी। दूसरी प्रोबेबिलिटी जो हम नीचे की देख रहे हैं वो ये है कि ज़्यादा बेटर ये रहेगा कि अगर यहाँ पर जैसे अगर price ऐसी भी चली जाए थर्टी टू पे चले जाए या यहाँ पर नीचे आती है, अगर price एक बार थोड़ा सा नीचे फिर से आती है जैसे ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी सिक्स उस जोन के अकॉर्डिंग थोड़ा सा अगर price आती है एंड फिर यहाँ पर एक हमको बुलिश डाइवर्जेंस देखने को मिले और फिर एक बाउंस करे, वो भी एक थोड़ी बेटर प्रोबेबिलिटी यहाँ पर बन जाएगी। क्योंकि अगर आप देखोगे क्या चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट होती है? कैंडल्स मूव कर रही है, अच्छी बात है, लेकिन ये देखने के लिए कि कैंडल राइट तरीके से मूव कर रही है कि नहीं कर रही है, कहीं आपको फंसाने की कोशिश तो नहीं कर रही है। हम उसको मैच करते हैं यहाँ पर आरएसआई के साथ। जो आप देख सकते हो price देखो इतना ऊपर मूव करी नहीं है, इनफैक्ट नीचे हम लो ही बार बार मूव कर रहे हैं कैंडल के अकॉर्डिंग, लेकिन आरएसआई देखो एकदम ऊपर जा रहा है। इसका मतलब बाइंग प्रेशर तो इतना ज़्यादा आरएसआई में शो हो रहा है, लेकिन कैंडल्स में कुछ मूवमेंट ही नहीं आ रहा है, सेल प्रेशर इतना ज़्यादा है। तो वही अभी सिचुएशन यहाँ पर चल रही है। तो उस अकॉर्डिंग ऊपर जाता है तो 32 का जोन बन जाता है, नीचे आता है तो आप 25, 26 अप्रॉक्सीमेटली थोड़ा बहुत ऊपर नीचे मान लेना आप, वो जोन्स यहाँ पर बन जाते हैं जिनको आप यहाँ पर देख सकते हो। बाकी नेक्स्ट मूविंग ऑन, थोड़ा सा अगर हम फंडिंग रेट को भी देखेंगे तो फंडिंग रेट थोड़ी सी मिक्स चल रही है, क्योंकि कल जब मैंने वीडियो बनाया था तब थोड़ी सी पॉजिटिव थी, लेकिन इवनिंग तक थोड़ी सी नेगेटिव हो गई थी, फिर वापस पॉजिटिव हो गई थी। तो मैं ये नोटिस कर रहा हूँ कि अभी सिचुएशन में ट्रेडर्स थोड़े से कंफ्यूज हैं और बहुत जल्दी लॉन्ग्स और शॉर्ट जो हैं वो यहाँ पर फ्लिप कर रहे हैं। जो अभी अगर आप देखोगे थोड़ा सा पॉजिटिव मूवमेंट है, वापस लोग बुलिश हो गए। तो ये बहुत फ्रीक्वेंट टाइम्स के अंदर यहाँ पर फंडिंग रेट जो है करंटली चेंज कर रही है। ज़्यादा अगर लंबे टाइम तक नेगेटिव रहे तो वो थोड़ा बेटर रहता है, जो अभी नहीं है तो it is flipping in a way. तो I am still waiting to see कि यहाँ पर जो है कुछ डिसाइसिव मूवमेंट मेरे को जो है फंडिंग रेट में यहाँ पर देखने को मिले। दूसरी अगर थोड़ी सी मैं आपको बात बताऊं तो गाइज ये थोड़ा सा ध्यान रखना, पिछले इतने महीनों से मैं आपसे ये चीज़ शेयर कर रहा हूँ कि 28 से लेके फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स का एक जोन है जिसमें हो सकता है ये पूरा साल हमको price लिमिटेशन इस जोन के बीच में ही दिख जाए। एंड ये बेस्ड ऑन पास्ट रिकॉर्ड है, जिस तरह से हमको प्रीवियस हिस्ट्री में देखने को मिली है। अगर आप फॉलो कर रहे हैं तो बहुत सारी चीज़ें बहुत पहले से आपको वार्न कर रहे थे और बता रहे थे कि इन चीज़ों पे ध्यान रखना, अगर ये हुआ तो इसका मतलब पुरानी हिस्ट्री ही यहीं पर कहीं ना कहीं रिपीट हो रही है। और वही सारी चीज़ें जो क्रॉसओवर और ये सारी चीज़ें जो स्टार्टिंग में मैं बोलता था तो काफ़ी लोग तो गुस्सा भी करते थे, लेकिन इट इज़ इंपॉर्टेंट प्रैक्टिकल रहो। देखो, hope for the best but prepare for the worst. If you are prepared for the worst, फिर बुल मार्केट हो बेयर मार्केट हो, आप हमेशा प्रिपेयर्ड रहते हो। तो अगर आपको एक्चुअली में इस फील्ड के अंदर you want to achieve something ना, आपको उसी तरह से प्रिपेयर करना चाहिए ताकि मार्केट में कोई भी सिचुएशन आए आप टेंशन फ्री हो। You have always need to have a strategy. जिस दिन वो अचीव कर लिया, उस पर फोकस करना स्टार्ट कर लिया, तो आपका पूरा चीज़ें ही चेंज हो जाएंगी, एवरीथिंग विल बिकम ईजी। इसलिए अभी भी शॉर्टकट्स और अब, अब आप देख रहे हो कि हज़ार रुपये लगाओ और इतने और दस कॉइन पे लगाओ इतने पैसे, वो सारी चीज़ें अब बंद हो गई हैं। इसी कारण से बंद हो गई क्योंकि बुल मार्केट में चलता है, लेकिन ये जो मार्केट होता है ना, यहाँ पर वही लोग सर्वाइव कर पाते हैं जो एक्चुअल में fundamentals and proper investing strategy, T A, risk management, fundamentals, ये सारी चीज़ों का कॉम्बिनेशन जो अपना पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, उसको देख के प्रॉपर तरीके से प्लानिंग के साथ चलते हैं। तो गलती हो गई कोई बात नहीं, मैंने भी बहुत गलती करी है, ये मत सोचना कि मैंने गलती नहीं करी, मैंने खूब पैसे डुबाए हैं। और उसको डुबाने के बाद ही मैं उसको ट्यूशन फ़ी या एक तरह से ट्यूशन की फ़ी बोल देता हूँ उसको कि मैंने वो पे करी है और उसके बाद मैंने ये चीज़ें सीखी हैं। तो वही मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ, अगर आप भी गलती करो तो इसका तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप नहीं सीख सकते हो, बस वो जज्बा जो है आपके अंदर यहाँ पर होना चाहिए, राइट। बाकी ओवरऑल 28 काफ़ी इंपॉर्टेंट जोन है वीकली में, मैंने पहले भी बात करी है, डेली वेली में थोड़ा ऊपर नीचे आ जाए डजेंट मैटर, वीकली में ये एरिया ब्रेक नहीं होना चाहिए क्योंकि अगर ये हो गया तो ज़्यादा सपोर्ट नीचे यहाँ पर है नहीं। तो गाइज आज के वीडियो में ओवरऑल यही update, बाकी ऑल्ट्स को लेके भी आप लोगों के काफ़ी क्वेश्चंस हैं और ये भी जो मार्केट की कंडीशन चल रही है यहाँ पर क्या क्या चीज़ों का हमको ध्यान रखना है, इसको लेके और बहुत सारे वीडियोज जो हैं बहुत जल्दी चैनल के ऊपर यहाँ पर आएंगे। तो आज का वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर भी सब्सक्राइब कर दो और आपका क्या व्यू पॉइंट है bitcoin को लेके, ऑल्ट्स को लेके, Anything that you would like to add comments में डाल के ज़रूर बताना। बाकी मिलेंगे हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye and take care, bye bye.